गुद मॉर्निंग स्टुडेंट्स आज केम्पिटर की क्लास है केम्पिटर की क्लास में हमने कल की लेक्चर में MCQ किये थे चैप्टर बन की बैक एक्सराइज की इत मींस पार्ट ए किया था आज हम पार्ट भी करेंगे हमें true statement के लिए जो सही statement है उसके लिए हमें टिक करना है जो हमारी false statement है गलत statement है उस पे हम cross कर देंगे फर्स्ट इस अ क्यम्पिटर वर्क्स वेरी पास्ट एक क्यम्पिटर तेज काम करता है तेजी से काम करता है yes or no, yes करता है यानि कि ये true statement है तो हम टिक कर देंगे फर्स्ट में second is a computer always give correct result क्या computer हमेशा correct result देता है it means सही से result देता है कभी भी उसका result गलत नहीं होता yes क्योंकि computer हमेशा result क्या देता है correct देता है सही देता है हम यहाँ पर टिक कर देंगे third is a computer can take its own decisions क्या computer अपने स्वयम की decisions लेता है no, नहीं लेता क्योंकि उसे हम instructions देती है उसे हमारे instructions की need होती है तब वो काम करता है वो खुद से अपने नहीं लेता इसलिए यहाँ पर close लगा देंगे क्योंकि यह हमारी false statement है fourth is the CPU performs different operations on the data that is entered into the computer CPU perform करता है different operations data पर जो हम enter करते हैं computer में yes, जो भी हम computer को input देंगे हम data enter करेंगे computer में उस data पर CPU different operation क्या करता है perform करता है क्योंकि CPU में तो सब processing होती है इसलिए यह true statement है तो हम tick कर देंगे fifth is a computer never gets tired or bored it means के computer कभी भी थकता नहीं है bore नहीं होता yes, क्योंकि computer ना कभी थकता है और ना ही कभी bore होता है और हमारी यह जो बोर की spelling है वो गलत है B O R E D आप इसको correct कर लेना it means computer कभी भी ना थकता है ना कभी bore होता है इसलिए यह हमारी statement true है आप अच्छे सिंग को revise करना neat and clean अपनी book में fill करना ओके और मेरी वीडियो को like और subscribe जरूर करना it is sufficient for today thank you and have a nice day झाल करना